Safety pin बज़ाहिर तो एक छोटी सी चीज़ है, लेकिन इससे आप अपने बहुत से मुश्किल काम आसान बना सकते हैं। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की tips and tricks share करूंगी कि जिनसे आपके घर और किचन के बहुत सारे मुश्किल काम आसान हो जाएंगे। लेकिन इससे पहले अगर अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आप पहले से ही मेरे सब्सक्राइबर हैं तो दिल से शुक्रगुजार हूँ। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, मैं हूं Kanwal Ghouri और आप लोग देख रहे हैं Kanwal Ghouri YouTube channel. I hope के सब लोग खैरियत से होंगे। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हम आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। हैक नंबर वन की तरफ आते हैं। यहाँ पर जो है मैंने एक बैंगल ले ली है। बैंगल जो है वो आप लोगों ने मेटल की लेनी है, कांच की नहीं लेनी, ठीक है। अच्छा जी, मेटल की मैंने बैंगल ली है और इसके अंदर ना मैं इस तरीके से सारी ही सेफ्टी पिन्स लगा रही हूँ जितनी भी मेरे पास पड़ी हुई थी। अक्सर ऐसा होता है कि हम लोग Safety Pin इधर उधर रखकर भूल जाते हैं और जब ज़रूरत पड़ती है ना तो एक Safety Pin भी नहीं मिलती। अच्छा, मेरे साथ तो अक्सर ही ऐसा होता है कि जब कहीं जाना हो, देर हो रही है और टाइम ना हो ना, तो बिल्कुल भी Safety Pin नहीं मिलती, एक भी नहीं मिलती। हालांकि मैंने अपने हर दुपट्टे में, हर स्टॉलर में ना एक एक Safety Pin लगाई होती है, लेकिन इसके बावजूद जब स्कूल जाने के लिए रेडी हो रही होती है ना तो एक भी <laughs> दुपट्टे में ना Safety Pin नहीं मिलती। तो आज ना मैंने इस मसले का एक बड़ा ज़बरदस्त जो है वो हल निकाला है। तो मैंने अपनी सारी सेफ्टी पिन्स ना इस एक बैंगल के अंदर ये ऑर्गेनाइज़ कर ली हैं और इस तरह से एक हमारा बड़ा क्यूट सा Safety Pin ऑर्गेनाइज़र बन के रेडी हो गया। और इसको ना मैंने अपनी अलमीरा में एडहेसिव हुक के ज़रिए ना इस तरीके से हैंग कर लिया। अब जब भी मुझे Safety Pin चाहिए होगी ना, मैं यहाँ से ईजीली जो है वो Safety Pin निकाल कर यूज़ कर सकती हूँ। अगर आप लोगों को मेरी ये टिप पसंद आई हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हैक नंबर टू की तरफ आते हैं जो कि बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के। यहाँ पर जो है मैंने कुछ बटन्स ले लिए हैं। अक्सर ऐसा होता है कि हम लोग ना किसी भी डब्बी के अंदर बटन्स भर कर रख लेते हैं और जब हमें ज़रूरत पड़ती है ना तो सारे बटन्स जो है वो डब्बी में से निकालने पड़ते हैं और उसके बाद ना फिर एक जैसे बटन्स ढूंढने में हमें काफ़ी टाइम लग जाता है। तो इसका मैंने बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का एक सोल्यूशन निकाला है। यहाँ पर ना मैंने कुछ थोड़ी सी सेफ्टी पिन्स ले ली हैं और अब हम क्या करेंगे कि एक Safety Pin के अंदर ना एक जैसे बटन्स हम इस तरीके से डाल कर ना इसको लॉक करके और फिर रख लेंगे। ये देखिए, तो इस तरीके से आप लोग Safety Pin के अंदर जो है वो एक जैसे बटन्स रखकर ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। और जब भी आप लोगों को बटन्स चाहिए होंगे ना तो एक जैसे बटन ढूंढने में ना बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं होगा और फ़ौरन से ना आप लोगों को मिल जाएंगे। ये देखिए, मैंने इस तरीके से ना हर Safety Pin के अंदर एक जैसे बटन्स डालकर ना ऑर्गेनाइज कर लिए हैं। तो देखा आप लोगों ने Safety Pin से हमारा कितना बड़ा मसला हल हो गया। हैक नंबर थ्री की तरफ आते हैं। यहाँ पर जो है मैंने कुछ कीज़ ले ली हैं, ठीक है। ये वाली टिप भी बड़ी ही ज़बरदस्त है और कुछ जो है मैंने यहाँ पर सेफ्टी पिन्स ले ली हैं। अब आप लोगों ने क्या करना है कि एक Safety Pin के अंदर ना एक की डालनी है। ये देखिए इस तरीके से, ठीक है। मेरे पास जो है वो तीन कीज़ हैं तो मैंने तीन जो है वो सेफ्टी पिन्स ले ली हैं और हर Safety Pin के अंदर जो है वो मैं इस तरीके से कीज़ डाल रही हूँ, ये देखिए। और इसको जो हमने Safety Pin को उसके बाद लॉक कर देना है। अच्छा, अगर आप लोग चाहें तो अलग-अलग Safety Pin के अंदर इस तरीके से अलग-अलग कीज़ भी डाल सकते हैं। और अगर आप लोग एक ही Safety Pin के अंदर ज़्यादा कीज़ डालना चाहें तो वो भी आसानी के साथ डाल सकते हैं। मतलब कि Safety Pin को आप लोग एज अ कीरिंग भी यूज़ कर सकते हैं। समटाइम्स ऐसा होता है कि हमें कीरिंग चाहिए होता है और जो है वो हमारे पास नहीं मौजूद होता, तो Safety Pin अगर आपके पास पड़ी हुई है घर में तो आप इस तरीके से ना Safety Pin के अंदर कीज़ रखकर और इसका जो है वो कीरिंग के तौर पर इसको यूज़ कर सकते हैं। और इसके बाद आप इसको कहीं पर भी हैंग कर लीजिए जहाँ पर ये आपको हैंडी रहे और इजीली मिल जाए। तो बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की टिप है, आप लोग जो है इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इसी तरीके से आप लोगों ने अगर कीज़ अपने पर्स में रखनी है तो Safety Pin पर्स में लगा लीजिए। हैक नंबर फोर की तरफ आते हैं जो कि बहुत ही ज़बरदस्त और कमाल की है। अक्सर ऐसा होता है कि हम लोग चूल्हे पर ना खाना बनाते हैं और खाना बनाने के दौरान ना कोई भी चीज़ बॉयल होते हुए ना थोड़ा बहुत चूल्हे के ऊपर ना गिर जाता है, जिसकी वजह से इसके अंदर ये जो होल्स होते हैं ना वो बंद हो जाते हैं और फ्लेम ना बहुत ही ज़्यादा स्लो होती है। फिर जब भी हम चूल्हा जलाते हैं ना तो बहुत ही थोड़ी थोड़ी जो है वो आग जल रही होती है। तो इसका बहुत ही ज़बरदस्त सोल्यूशन आप लोगों को बताने लगी हूँ। इस तरीके से आप लोगों ने एक Safety Pin ले लेनी है और इसको और इसको ना चूल्हे के होल्स के अंदर ना इस तरीके से डालना है। ये देखिए इस तरह से। इससे क्या होगा कि चूल्हे के जो होल्स हैं ना जो कि बंद हो गए थे पहले, इसमें कुछ ना कुछ जो है वो गंद चला गया था जिसकी वजह से ये होल्स बंद हो गए थे और गैस बहुत थोड़ी आ रही थी चूल्हे में। तो Safety Pin जब आप होल्स के अंदर डालेंगे ना तो जो इसके होल्स हैं ना वो बिल्कुल खुल जाएंगे, साफ़ हो जाएंगे और उसके बाद जब आप चूल्हा जलाएंगे ना तो बिल्कुल सही गैस आएगी। हैक नंबर फाइव की तरफ आते हैं जो कि बहुत ही ज़बरदस्त और कमाल की है। यहाँ पर जो है मैंने ले ली है स्कॉच टेप, ठीक है। अक्सर ऐसा होता है कि हम लोग काम कर रहे होते हैं, टेप यूज़ कर रहे होते हैं तो इसका सिरा नहीं मिल रहा होता, जो कि बहुत ही ज़्यादा जो है वो हमें परेशानी का सामना करना पड़ता है। तो इसके लिए आप लोगों ने क्या करना है, एक Safety Pin ले लेनी है, ठीक है। और इसका जो सिरा है ना उसके ऊपर आप लोगों ने इस तरीके से Safety Pin लगाकर और इसको ना इस तरीके से फोल्ड करके ना ये देखिए इस तरह से इसके ऊपर ये स्टिक कर देना है। अब जब भी आप लोग टेप यूज़ करेंगे ना तो इसका सिरा ना आपको बहुत ही आसानी के साथ मिल जाएगा। हैक नंबर सिक्स की तरफ आते हैं जो कि बहुत ही ज़बरदस्त और कमाल की है। यहाँ पर जो है मैंने ले लिया है जी एक दुपट्टा और दुपट्टे के अंदर जो मैं लगा रही हूँ Safety Pin. अक्सर ऐसा होता है कि हम लोग ना दुपट्टे के अंदर Safety Pin लगाते हैं और ना फिर वो फंस जाती है और ना ना निकलती नहीं है, जिससे ना दुपट्टा भी ख़राब हो जाता है हमारा। तो इसके लिए ना बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की टिप बता रही हूँ। आप लोगों ने क्या करना है, कोई भी ना बीड ले लेना है, मोती ले लेना है, ठीक है। और इस तरीके से ना Safety Pin के अंदर ये मोती डाल लेना है। मेरे पास ना ये छोटा सा वो हैंगिंग वाला पड़ा था टेसल, ठीक है, मैं वो इसके अंदर डाल दिया क्योंकि ये ना अच्छा लग रहा था मुझे। तो ये इस तरीके से आप लोग ना दुपट्टे के अंदर Safety Pin जब लगाएंगे ना तो इससे क्या होगा कि दुपट्टा जो है वो Safety Pin के अंदर ना फंसेगा नहीं और आराम के साथ जो है ये निकल जाएगा। तो इस तरीके से ना आप लोग अपने सारे ही स्टॉलर्स और दुपट्टों के अंदर ना Safety Pin जो है वो लगा कर रख सकते हैं।
हैक नंबर सेवन की तरफ आते हैं जो कि बहुत ही ज़बरदस्त और कमाल की है। यहाँ पर जो है मैंने ले लिए हैं जी कुछ इलेक्ट्रिसिटी बिल्स, ठीक है, और मैंने ले लिया है जी एक Safety Pin. Safety Pin के अंदर ना इस तरीके से मैं ये सारे ही बिल्स ना ये डाल रही हूँ। तो आप लोग चाहें तो अपनी मर्ज़ी से कोई से भी डॉक्यूमेंट्स ले लीजिए जो कि आप लोग जो है वो ऑर्गेनाइज़ करना चाहते हो। तो मैं जो है ये इलेक्ट्रिसिटी बिल्स को ऑर्गेनाइज़ कर रही हूँ क्योंकि ऐसे ही पड़े हुए फिर रहे होते हैं, बाज़ दफ़ा जो है टाइम पर नहीं भी मिल रहे होते। तो एक Safety Pin के अंदर ना मैंने इनको डालकर इस तरीके से ऑर्गेनाइज़ कर ली और इसके बाद आप लोग इसे किसी भी जगह पर इस तरह से जो है वो हैंग कर सकते हैं। इस तरह से जो है ये आप लोगों को जब भी ज़रूरत होगी तो टाइम पर मिल जाएंगे, एक जगह पर जो है वो ऑर्गेनाइज रहेंगे, इधर उधर नहीं होंगे।